बहुत ज़्यादा प्राउड फील होता है जब आप कुछ अचीव करते हो किसी अच्छे ब्रांड के साथ काम करके। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं पहुँची हूँ Google के ऑफिस में और हम क्रिएटर्स Google के कुछ ना कुछ प्रोजेक्ट पे काम करते ही रहते हैं। सो बहुत ही मज़ेदार वाला ये वीडियो है, स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना, बहुत ही मज़ा आने वाला है। और अगर आप भी Google के प्रोजेक्ट पे काम करना चाहते हैं तो इस वीडियो को तो आप पक्का ही देख लेना। तो आइए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे Google के ऑफिस में पहुंची थी। वैसे तो ये ऑफिस बांद्रा में था, बट क्या है कि बहुत सारी चीज़ें लेना अलाउ नहीं था, बट मैंने छोटी-छोटी क्लिप्स ली हैं। सिर्फ मैं साथ में आपको ये बताने की कोशिश कर रही हूँ कि यहाँ पर फन मस्ती कैसे होती है। सो, सबसे ज़्यादा तो यहाँ पे सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा टाइट है। तो यहाँ पर जब तक आपका नाम मेंशन ना हो और जब तक वो गेस्ट के लिस्ट में नाम ना हो तब तक आपको एंटर बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। सो, यहाँ पर मुझे मेरा नाम था, मुझे एंटर मिला और यहाँ पर मैं Google के ऑफिस में पहुंची। तो सबसे पहले इस तरीके से छोटा सा Google का एक स्लिप मिला था जिसमें मेरा नाम लिखा था और इसमें छोटा सा एक बारकोड था जिसकी वजह से मुझे एंटर मिला था। यहाँ पे काफ़ी क्रिएटर्स आए थे, स्क्रीन पे सभी लोग अपना अपना नाम देख रहे थे, किस चीज़ के स्पेशलिस्ट हैं उनका ये यहाँ पे आ रहा था। कुछ कोई ट्रैवल करता है, कोई ब्यूटी कंटेंट क्रिएट करता है, कोई फूड ब्लॉगर है, कोई फूड क्रिएट करता है। सो यहाँ पे मेरा भी था, तो सब लोग ले रहे थे, मुझे बहुत मज़ा आ रहा था देखने में। मीट टू क्रिएटर्स, क्योंकि यहाँ पे सारे क्रिएटर्स आए थे, सबके साथ मिलना था, कोलैब करना था, फन मस्ती थी, बहुत मज़ा आ रहा था। तो यहाँ पर ना मेरा भी था, मैंने कहा चलो एक दो फोटो शोटो तो हम भी खिंचवा ही लेते हैं। सो गाइस, मैं इस आउटफिट में कैसी लग रही हूँ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख करके बताना। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा स्क्रीन के साथ फोटो क्लिक करवाया अपने लोगो वगैरह के साथ। उसके बाद यहाँ पे मैं Google के ऑफिस में थोड़ा सा फोटो मैंने लिया, सारे क्रिएटर्स के स्क्रीन पे नाम आ रहे थे तो वो भी मैंने ले लिया, सारे क्रिएटर्स किस तरीके से बात कर रहे थे। तो ये जो एरिया था ना, इसके बाद हमें एंटर करना था मेन रूम में। सो क्रिएटर कन्वर्सेशन का एक बहुत ही बड़ा सा रूम था जहाँ पे बहुत सारे चेयर्स थे, काफी क्रिएटर्स यहाँ पे बातें कर रहे थे एक दूसरे से। और इसी रूम में कैफेटेरिया भी बनाया था जो पीछे साइड था। तो मैंने सोचा कि चलो पहले कुछ पेट पूजा कर लिया जाए, क्योंकि काफी दूर से मैं भी आई थी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ना, ढेर सारे कप्स रखे हुए थे, कॉफ़ी के मग्स रखे हुए थे, यहाँ पे बिस्किट्स रखे हुए थे। और इसमें ब्लैक कॉफ़ी, नॉर्मल आपको जिंजर टी मिल जाएगा और यहाँ पे ब्लैक हॉट मिल्क था। तो ये सारी चीज़ें थी। फिर यहाँ पर एक बहुत ही अमेजिंग सा मैंने चीज़ देखा, ये कुछ साबूदाना जैसा था और बहुत अच्छा लग रहा था देख करके। इसके अंदर थोड़ा सा ना जो रेड वाली चटनी थी वो डाल करके बनाया था, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैंने कहा चलो एक बार ट्राई करते हैं कुछ यूनिक। साथ में यहाँ पे ना जो नॉन वेजिटेरियन है उनके लिए भी कुछ अलग सा कॉम्बिनेशन यहाँ पे रखा हुआ था कि यहाँ पे वेज बाव था जो बहुत अमेजिंग था और थोड़ा सा स्वीट था, बहुत अच्छा लग रहा था मुझे, क्योंकि बहुत जल्दी खत्म हो गया, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया। टार्ट्स रखे थे यहाँ पे पनीर वाले जो बहुत अमेजिंग थे ये भी, तो इसे भी मैंने अपने प्लेट में शामिल कर लिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं ना कि थोड़ा सा ऑरेंज और पाइनएप्पल मॉकटेल था, तो ये भी मैंने ले लिया था और बहुत अमेजिंग था इसका भी टेस्ट। छोटे-छोटे शॉर्ट्स की तरह यहाँ पे ग्लास रखे हुए थे ये, और छोटे-छोटे ना शॉर्ट्स वाले इस तरीके से ग्लास रखे हुए थे सर्विंग के लिए, जो बहुत अच्छा लग रहा था। साथ ही में मैंने यहाँ पे एक और शॉर्ट ग्लास उठाया और इसमें एक और मॉकटेल ट्राई किया। अब ये मॉकटेल थोड़ा सा खट्टा था तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। इसमें भी पाइनएप्पल का कुछ फ्लेवर्स ऐड किया था, सो बहुत अमेजिंग इसका भी टेस्ट था। तो ओवरऑल मैंने यहाँ पे अपनी प्लेट तैयार कर ली थी और आराम से बैठ के मैं इसे एंजॉय कर रही थी अपने फ्रेंड्स के साथ बातें करते और थोड़ा बहुत कैमरा पे भी ध्यान दे रही थी मैं। सो, हमने इस ब्रेक को एंजॉय किया, बहुत मज़ा आया। उसके बाद टीम को दो पार्ट में डिवाइड किया था, टीम ए और टीम बी। तो मैं टीम बी में थी, जो कि आप देख सकते हैं राइट साइड में है और लेफ्ट साइड वाला टीम ए था। तो बहुत ही मज़ा आ रहा था। इसमें भी एक फ़न मस्ती गेम था, जूम इन जूम आउट, तो जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। सो ये हमारी विनिंग टीम थी जो बी टीम जीत चुकी थी और बहुत मज़ेदार लग रहा था गाइज। इसमें भी मैं आपको बताती हूँ कि कैसे इस गेम में हमें एक बहुत बड़ा सा इमेज दिया होता है और काफ़ी सभी के पास इमेज था और हमें इमेज जो हमारा ग्रुप लीडर उसे बताना नहीं था, वो अपने अकॉर्डिंग सिर्फ आपसे पूछेगा कि इमेज में क्या है और उसके अकॉर्डिंग उसने सभी लोगों को खड़ा किया था और हमने इस टास्क को कंप्लीट किया था ऑलमोस्ट थ्री मिनट्स में, जो कि बहुत मज़ेदार था। उसके बाद अवार्ड सेशन स्टार्ट हुआ और उसके बाद हमें सर्टिफिकेट्स मेरे कुछ गिफ्ट्स मिला और हम लोग ने यहाँ पे थोड़ा सा गरबा किया, क्योंकि यहाँ पे गुजराती क्रिएटर्स ज़्यादा थे और उनका ये मानना है कि जब भी कुछ अच्छा सेलिब्रेट हम करते हैं, चाहे वो शादी हो या छोटे से छोटा फंक्शन, बड़े से बड़ा फंक्शंस में बिना गरबे के तो हमारा ये सेलिब्रेशन तो अधूरा होता है। तो मैंने भी सोचा चलो दो चार ठुमका तो मैं ही लगा लेती हूँ। सो मुझे तो वैसे गरबा खेलने नहीं आता है, मैं बट कोशिश करती हूँ, हर चीज़ ट्राई करती हूँ कि मैं भी कर सकती हूँ। सो मैंने यहाँ पे गरबा खेला और इस मोमेंट को एंजॉय किया। उसके बाद आता है टुडे वी सेलिब्रेट, यानी कि यहाँ पे क्या था कि पेट पूजा अगेन। तो आइए मैं आपको दिखाती हूँ क्या क्या था। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं चॉकलेट मूस केक, जो कि पहले मेरी नज़र उस पर पड़ी क्योंकि मैं स्वीट लवर हूँ गाइस, मुझे स्वीट्स बहुत पसंद है। और साथ ही में यहाँ पे आप देख सकते हैं पान शॉट था या फिर आप पान पुडिंग कहते हैं, इसका भी टेस्ट ना गाइस हम ट्राई करेंगे। यहाँ पे चिकन विंग्स रखा था, बहुत अमेजिंग तरीके से इसे भी कुक किया था और डिजाइन आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से यहाँ पे सब चीज़ों को डेकोरेट किया है, बहुत अमेजिंग लग रहा है। सैलेड तो आप देख सकते हो बहुत अमेजिंग तरीके से यहाँ पे सैलेड को भी प्रेजेंट किया था, जिसे जो पसंद है वो अपने अकॉर्डिंग ले सकता है। साइड बाय साइड ना यहाँ पर आप देख सकते हैं कि थाई करी थी, तो यहाँ पे स्टिकी राइस और थाई करी था। अब मैंने सोचा ये थाई करी कैसा होता है, सोचा मैं फूड क्रिएटर मुझे पता ही नहीं था। फर्स्ट टाइम मैंने थाई करी ट्राई किया, बहुत ज़्यादा अमेजिंग था गाइस। और यहाँ पे मेरे फेवरेट वाले मोमोज भी रखे थे, तो इसे भी तो मैं पक्का ही ट्राई करके आपको बताऊंगी कि इसका टेस्ट कैसा था। वैसे तो मोमोज लवर तो हूँ ही मैं, बट मैं इसका भी ट्राई ज़रूर करूँगी। साथ ही में यहाँ पे कुछ नॉनवेज ऑप्शंस भी रखे थे, प्रॉन्स, चिकन एंड थोड़ा सा एग यहाँ पे रखा था। पेपर पनीर फ्रैंकी बहुत अमेजिंग था और काफ़ी हेल्दी था। यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से डेकोरेशन था, साइड बाय साइड जो शेफ़ थे वो फटाफट से कुक कर रहे थे और यहाँ पे ना कुछ कुछ चीज़ें जो डेकोर की गई थी बहुत अच्छी लग रही थी, तो वो मैंने उसकी भी वीडियोज़ ले लिए। यहाँ पर ना आपको मॉकटेल के ऑप्शंस मिल जाएंगे, तो यहाँ पर था पोमोग्रेनेट मॉकटेल जो बहुत अच्छा था। साथ ही में यहाँ पे स्ट्रॉबेरी बेसिल मॉकटेल था ये भी, तो सब अच्छा था गाइस, मुझे सब अच्छा लगा। तो मैंने सोचा कि चलो यहाँ पे जो शॉर्ट्स ग्लास है ना उसमें मैं थोड़ा सा कोकम और पोमोग्रेनेट मॉकटेल ट्राई करती हूँ। और यहाँ पे कप्स रखे हुए थे जिसमें बहुत सारे शुगर्स वगैरह साइड में थे, जिसको जो पसंद है हनी शुगर या ब्राउन शुगर जो भी पसंद है ले सकता है। आइस भी रखे थे यहाँ पे, छोटे छोटे बास्केट रखे थे मोमोज जैसे थे डेकोरेशन के लिए। तो मैंने कहा चलो तो मैंने सोचा कि चलो अब करते हैं पेट पूजा। तो सबसे पहले प्लेट लिया मैंने, उसमें रखा मैंने ट्रिपल चॉकलेट मूस केक जो बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा था। साथ में ये पान शॉट भी आप बोल सकते हैं, पान पुडिंग भी बोल सकते हैं, इसका भी टेस्ट अमेजिंग था गाइस। और यहाँ पर ना मैंने थाई करी कभी ट्राई नहीं की थी स्टिकी राइस के साथ और बहुत अच्छी तरीके से इसकी भी गार्निशिंग करके उन्होंने दिया था। तो बहुत अमेजिंग तरीके से इस प्लेट को मैंने तैयार कर लिया था और बहुत जल्दी ना थाई करी की रेसिपी आपको मेरे चैनल पे देखने को मिलेगी, जिसके लिए आपको क्या करना होगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, बेल आइकन को प्रेस करना होगा, ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन आप लोगों तक मिले। तो मेरी यहाँ पर प्लेट तैयार है। तो सबसे पहले मैंने सोचा कि मैं ट्राई करती हूँ फ्रैंकी, जो ढेर सारी वेजीज और पनीर से लोडेड था। तो गाइस इसका टेस्ट ना बहुत अच्छा लग रहा था और ये जो रोटी थी ना वो वीट की बनी हुई थी, तो बहुत हेल्दी ऑप्शन था, खाने में भी बहुत टेस्टी था। वैसे तो ना मैं मोमोज़ लवर हूँ, मुझे मोमोज़ खाना बहुत पसंद है, बट ना ये वाला मोमोज़ थोड़ा सा यूनिक था। जो इसकी ऊपर की जो कोटिंग की गई थी, यानी कि जो ये मोमोज़ का मैदा था ना, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था, अंदर पनीर की और ढेर सारी वेजीज की स्टफिंग थी। खैर चटनी तो था नहीं, लेकिन मैंने क्या किया था, ग्रीन वाले चटनी से इसे ट्राई किया, बहुत अच्छा लग रहा था। यहाँ पे पेस्तो पिज़्ज़ा था जो बहुत अच्छा था। इसका जो बेस था ना गाइस मैदे का नहीं था और बहुत अच्छा लग रहा था और इसकी गार्निशिंग भी बहुत अच्छी की गई थी। टेस्ट इतना अच्छा था कि मैं एक के बाद एक दो या तीन बाइट तो इसे खा ही लिया मैंने। साथ ही मेरी फ्रेंड भी बैठी थी तो उनसे मैं बातें करते जा रही थी और इसे इंजॉय कर रही थी। और यहाँ पे मैंने ट्राई किया पोमोग्रेनेट मॉकटेल, जिसके साथ कोकम का भी फ्लेवर दिया गया था। बहुत अमेजिंग ये प्लेट थी, खाने में बहुत मज़ेदार था। तो अगर आप भी नॉनवेज खाते हैं तो चिकन वगैरह ज़रूर ट्राई करना। तो मैंने यहाँ पे चिकन विंग्स ट्राई किया, जो कि जिसमें लेग्स भी थे और चिकन विंग्स भी था और बहुत अच्छा टेस्ट लग रहा था और मज़ा भी आ रहा था खाने में। तो मैंने सोचा कि चलो थोड़ा सा ना चॉकलेट मूस को भी ट्राई किया जाए, क्योंकि बीच बीच में ना जब थोड़ी थोड़ा सा तीखा हो तो थोड़ा सा उसमें स्वीट तो होना ही चाहिए। तो ऑलमोस्ट सब बहुत मज़ेदार था। अब बारी है यहाँ पे थाई करी ट्राई करने की, क्योंकि थाई करी फर्स्ट टाइम मैं ट्राई करने जा रही हूँ और इसमें मुझे ना खाते समय मुझे फ्लेवर आया कोकोनट और थोड़ा सा ना पीनट का। तो कोकोनट और ढेर सारी वो सब्जियाँ इसमें ऐड की गई थी जिस जो आप पिज़्ज़ा वगैरह में ऐड करते हैं, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा गाइस। मेरी तो ये ऐसा लग रहा था कि यार पहले क्यों नहीं खाया मैंने, इतना ज़्यादा टेस्टी, इतनी अमेजिंग करी, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैं बहुत जल्दी इसकी रेसिपी आप लोगों तक लेकर के आऊँगी और ये काफ़ी कॉस्टली होता है, तो आप ऐसी ऐसी चीज़ें अपने घर पे बना करके इंजॉय कर सकते हैं। सो ओवरऑल ये हमारा जो मील था बहुत ज़्यादा अमेजिंग था, बहुत टेस्टी था। उसके बाद फटाफट से मैंने फेस क्लीन किया और हम करेंगे tata bye bye. So guys आज का ये ब्लॉग कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। तब तक के लिए till then take care, bye bye, thank you for watching Goldie's.